हेलो साथियों, नमस्कार। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं आज के अपने इस वीडियो में। मित्रों, आज जो है मैं एक छोटी सी इंफॉर्मेशन आप सबके बीच लेकर के आया हूं और आप सभी से एक, एक मतलब कि जानकारी भी हासिल करना चाहता हूं कि आगे की रणनीति कैसे होनी चाहिए, आप हमें बताइएगा, उसी तरीके से मैं काम करूंगा, ठीक है। तो दो, दो तीन इंफॉर्मेशन अपडेट आपके लिए था, वो मैं आपको देने वाला हूँ। आप UP Deled 21 बैच के हैं, 22 बैच के हैं, 23 बैच के हैं, किसी भी बैच के हैं, निश्चित तौर पे आप Nishant ज्ञान से जरूर परिचित होंगे। तो आप सभी के लिए इन्फॉर्मेशन था, मैं वो इन्फॉर्मेशन देता हूं, ठीक है। सबसे पहली बात यह है कि कॉपियां चेक होनी कब से शुरू होंगी। ज़्यादातर बच्चा यही पूछ रहा है कॉपियां चेक होनी कब से शुरू होंगी। मित्रों, आप समझ लीजिएगा कि आप सबकी जो है जो कॉपियां होती हैं वह डाइट से जो है बंडलिंग करके जहां पे भेजा जाना था भेजा जा चुका है, ठीक है। आपकी कॉपी जो है जहां पे भेजा जाना था भेजा जा चुका है, ठीक है। अभी एक कॉपियां जांचनी कब से शुरू होंगी, अभी इसके बारे में कोई निर्देश प्राप्त नहीं हुआ है। लगातार बच्चा हमसे पूछते रहता है भैया कॉपियां जचनी कब से शुरू होंगी। तो मित्रों, अभी जो आपका कॉपी है वो जहां जहां पे चेक होना है वहां वहां पे भेजा जा चुका है, इस बात, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। और दूसरी जानकारी ये थी कि भैया स्क्रूटनी का रिजल्ट कब तक आएगा। जो बच्चा सेकेंड सेमेस्टर में बैक लगा था वो बच्चा जो है सेकेंड सेमेस्टर का स्क्रूटनी डाला था, ठीक है, स्क्रूटनी डाला था जिसका एक नंबर से था, दो नंबर से था, तो स्क्रूटनी का रिजल्ट कब तक आएगा बच्चे पूछ रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं स्क्रूटनी का रिजल्ट आपका जो है 15 अगस्त तक आ जाएगा, ठीक है। ये थोड़ा लेट हो रहा है, लेट होने के कई कारण है। 15 अगस्त तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। अगस्त की स्पेलिंग गलत लिखी हुई बताइएगा नहीं। 15 अगस्त तक आपका जो है रिजल्ट आ जाएगा स्क्रूटनी वाला, उसके पहले ही आ जाएगा। पूरी उम्मीद है कि उसके पहले ही आपका सब कुछ स्क्रूटनी का रिजल्ट वगैरह आ जाएगा, ठीक है। और मैं आपको बता दूं, निश्चित तौर पर यह जानकारी आपके लिए सुखद ही होगी। मैं आपको बता दूं, उत्तर प्रदेश में अगर आप इक्कीस बैच के हैं या 22 बैच के हैं, 22 बैच वालों का और 21 बैच वालों का सबके लिए मैं बता दूं, आप सभी के रिजल्ट जो है, आप सभी के रिजल्ट इस बार जो है मतलब तीन में पहले होता था कि जब आप परीक्षा देकर के मतलब निकलते थे, जैसे कि आपकी परीक्षा कब संपादित हुई है, चतुर्थ तृतीय सेमेस्टर की आपकी परीक्षा जो है 8 तारीख को हुई है, 8 आ, मतलब जुलाई को हुआ है, तो 8 तारीख से 8 अगस्त, 8 सितंबर, 8 अक्टूबर, तीन महीना जोड़ने के बाद ही आपका रिजल्ट आता था, इसके पहले रिकॉर्ड रहा है। लेकिन इस बार आपका रिजल्ट जो है दो महीने के अंदर आने की पूरी चांसेज है, ठीक है। दो महीने के अंदर आपका रिजल्ट आ सकता है, जो मुझे जानकारी मिली है दो महीने के अंदर आपका रिजल्ट आ सकता है, ये आपके लिए सुखद ही है, ठीक है। और उसके बाद चतुर्थ सेमेस्टर का आपका पेपर वगैरह भी बहुत समय से होने के चांसेज हैं। इसका कारण क्या रहा है, इसका कारण यह है कि पीएनपी के जो माध्यम से जो जानकारी हमें मिली है उसकी जानकारी यही है कि आपका रिजल्ट भी दो महीने के अंदर देने के चांसेज हैं, जिस तरीके से काम कर रहे हैं। अभी तक नहीं तो पहले क्या होता था, पहले अभी इनकी कॉपी ही नहीं जाती थी, दस दिन के अंदर कॉपी ही नहीं जाती थी, ठीक है। अभी जैसे ही पेपर हुआ है दस दिन के अंदर कवायद शुरू हो गई थी, इनकी कॉपी वगैरह जाने लगी थी।
आठ तारीख को आपका पेपर समाप्त हुआ था, चौदह जुलाई को वो लोग कॉपी इधर उधर भेजना शुरू कर दिए थे, चौदह जुलाई से, ठीक है। उसके बाद आपका जो है थोड़ी जल्दबाजी हो रही है, आपको भी दिखाई दे रहा होगा। तो दो महीने के अंदर आपका रिजल्ट और उसके बाद आपका, आपका जो पेपर होने वाला है नवंबर लास्ट तक आपका पेपर हलहाल, अ, मतलब कराने की पूरी चांसेज है, नवंबर लास्ट तक आपका पेपर ये लोग करा लेंगे, ठीक है। तो आप सबके लिए सुखद ही है। और मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि कोई बच्चा हमसे कह रहा था कि भैया आगे क्या किया जाए। मित्रों, पढ़ाई से रिलेटेड वीडियो के लिए हमसे बोलते हैं, आप लोग बताइए। कुछ बच्चा कह रहा था भैया मुझे चतुर्थ सेमेस्टर का मैथ पढ़ना है। सेकंड सेमेस्टर के बच्चों, अ, मतलब बाईस बैच वाले बच्चों, आपको मैं बता दूं, मेरा सेकंड सेमेस्टर का मैथ वाला जो सेगमेंट है ना, मैंने फ्री पढ़ाया है, फ्री ऑफ कास्ट मैंने यूट्यूब पर कंटेंट दिया है। आप डाल दीजिएगा UP DElEd second semester math playlist by Nishant Gyan, तो मेरा वीडियो आ जाएगा, प्लेलिस्ट पूरी आ जाएगी, आप देख लेना। सेकंड सेमेस्टर में जो भी चीज़ें हो सकती हैं, जो भी चीज़ें पढ़ने लायक हो, पढ़ाने लायक हो सकती हैं, मैं वो चीज़ें पढ़ाया, वो पुरानी वीडियोज पड़ी हुई हैं, आपके लिए फिर से नया वीडियो क्या उसमें बनाया जाए यार, ठीक है। मेरा ये काम नहीं है, मैं चाहता हूँ कि आप पुराने वीडियो से काम कर लीजिए और जो आपको पढ़ना है, जो आगे मुझे लगेगा कि आपको ये पढ़ाना पड़ेगा तो मैं उसे पढ़ा दूंगा भाई, ठीक है। वैसे चतुर्थ सेमेस्टर के लिए कुछ बच्चे कह रहे थे भैया मैथ आप शुरू कर दीजिए। मैं सोच रहा था कि बीस अगस्त को आपका जो है एग्जाम लगा है, किसका, ctet वाला एग्जाम लगा है, तो आप लोग ctet का एग्जाम दे लेते उसके बाद मैं शुरू करता, ठीक है। और अगर आप मुझसे पढ़ना ही चाहते हैं तो मैं पर डे कुछ ना कुछ वीडियो देता ही रहूंगा, तो आप जो भी बताइएगा, चाहे मैथ के लिए, चाहे ctet के लिए, चाहे जिसके लिए, जो भी आप बताएंगे, मैं दो चार पांच क्वेश्चन, जैसे कुछ बच्चे होते नहीं हैं, जैसे हमारे पंद्रह सौ, दो हज़ार, ढाई हज़ार, तीन हज़ार बच्चे ऐसे हैं जो कहते हैं भैया आप कुछ भी पढ़ा दिया करिए पर डे, लेकिन पढ़ा दिया करिए। तो मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आपके लिए मैं क्या दूं, ठीक है। आप मुझसे मैथ की वीडियो देखना चाहते हैं, पेडागॉजी का वीडियो देखना चाहते हैं, जिसकी वीडियो आप मुझसे चाहते हैं, मुझे जैसा चाहते हैं वैसा आप कहिएगा, वैसे तरीके से मैं काम करूंगा, ठीक है। अब कुछ बच्चे कहते हैं कि कुछ भी आके बोलो, भाई कुछ भी आके कैसे बोल सकता हूँ, आप कुछ बताएंगे तभी ना बोलूँगा। आज ये दो जानकारी मुझे थी तो मैंने दिया, और एक जानकारी विद इन टू मंथ आपका रिजल्ट आने वाला है, एक जानकारी था नवंबर लास्ट तक आपका पेपर हो जाएगा। इस वजह से मैं ये कहना चाहूँगा, अगर आप प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप करते रहिए, कोई दिक्कत नहीं, आपके सामने ढेर सारे मौके हैं। किसी दिन आप कहेंगे तो मैं प्रतियोगी परीक्षा पर भी वीडियो बना दूंगा, आगे क्या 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 रणनीति होने वाली है, आप जैसे मुझे कहेंगे। लेकिन हाँ, मैं आपको राय जरूर दूंगा, आप पढ़ाई जारी रखिए, ठीक है। आप पढ़ाई जारी रखिए, आप जहां से भी पढ़ रहे हैं, जैसे भी पढ़ रहे हैं, लगातार अनवरत निरंतर जितना मेहनत आप कर सकते हैं आप करते रहिए मेहनत, ठीक है ना। तो एक छोटी सी वीडियो थी, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यूपी टेट को लेकर के, शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर के जो भी चीज़ें आपके मन में, आपके मस्तिष्क में चल रही हैं, आप सभी लोग 15 अगस्त से पहले कुछ ना कुछ सकारात्मक चीज़ें आप ज़रूर देख लेंगे और आप सभी के लिए सकारात्मक क्या होगा वह समय ही तय करेगा। मुझे कुछ इस पे बोलने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बच्चे आकर के कहते हैं कि 2030 से पहले अब कोई वैकेंसी नहीं आएगी, 2027 से पहले कोई वैकेंसी नहीं आएगी। ना ही मैं सरकार का नुमाइंदा हूँ, ना ही मैं सरकार के अंदर कैबिनेट मंत्री हूँ, मैं भी एक टीचर हूँ, आप सभी के बीच में उपस्थित हूँ। निश्चित तौर पे बस इतना ही जानता हूँ, ऑनलाइन एजुकेटर के रूप में काम कर रहा हूँ। बस जो चीज़ें सोशल मीडिया के माध्यम से जो चीज़ें हमें लगती हैं ऐसा हो सकता है, मैं आपके बीच शेयर करता हूँ, ठीक है। मुझे लगता है कि लोकसभा से पहले वैकेंसी आएगी, हमारा बच्चा तैयार रहे, वैकेंसी जब भी आती है बच्चा मार देगा, इसी वजह से मैं आपको मोटिवेट करता हूँ, ठीक है। अगर कोई कहता है कि आपकी वैकेंसी, अ, 2027 में आएगी तो आप अपनी किताब कापी को किसी पे कोने में रख दीजिए और आप जो है पर डे उठ करके गोड़ मतलब उसका पैर छू लीजिए कि भाई वैकेंसी तो 27 में आएगी, हमको पढ़ने की क्या ज़रूरत है। आपके सामने इतनी ज़्यादा वैकेंसी है, मैं अब क्या बताऊं, ठीक है। अगर कोई बच्चा पेट वगैरह दे रहा है, उत्तर प्रदेश की भर्तियों की तैयारी कर रहा है, उसके सामने यार बहुत सारे मौके हैं, बस आप पढ़ते रहो, वो दिन दूर नहीं जब आपके हाथ में नौकरी आ जाएगी। आप पढ़ते रहेंगे, आपके हाथ में नौकरी आ जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा, ठीक है ना। बस हाँ, अ, मुझसे आप क्या चाहते हैं आप ज़रूर बताइएगा, क्योंकि वीडियो बनाना अगर मुझे आप, मैं पर डे आपको वीडियो दूंगा तो किस विषय पर दूं आप बताते रहिएगा, ठीक है। कैसी लगी वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आखिरी लाइन बोल करके वीडियो को समाप्त करूंगा। यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा, जमी बंजर हुई तो क्या वहीं से जल भी निकलेगा, न हो मायूस न घबराई इस अंधेरे से मेरे साथी, इन्हीं रातों के दामन से सुनहरा कल भी निकलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। यार वीडियो को आप जरूर शेयर कर दिया करिए, अगर आपको लगता है मैं आपके लिए काम कर रहा हूँ, शेयर कर दिया करिए। और चैनल पे नए होते हैं या पुराने भी हैं तो सब्सक्राइब नहीं किया यार, सब्सक्राइब कर लो, क्या जाता है, एक को पैसा लगता है। वैसे मैं पैसे का शौकीन बहुत हूँ, पैसा सबको चाहिए, मुझे भी चाहिए होता है, लेकिन सब्सक्राइब कर लो, सब्सक्राइब में तो पैसा नहीं लगता ना, सब्सक्राइब कर लो। जब पैसा देना होगा तो वहाँ भी मैं बताऊंगा भाई यहाँ पे ट्रांसफ़र मार दो, ठीक है। चलिए सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद। जय भारत।